हेड्लाइन्स के प्रायोजक हैं L.I.C. of India जिन्दकी के साथ भी जिन्दकी के बाद भी मोदी ने कहा राष्ट्रिय सुरक्षा से कोई समझवता नहीं होगा कॉंग्रेस कर रही है राष्ट्रिय सुरक्षा पर्राजनेदी जोलियावाला बाल मरसंगार के सौ साल हुए पूरे कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुई गांधी ने दी शहीदों को शद्धांज दी चुनाव चार सहिता में दिग्विजे सिंग का बयान भोपाल में राम मंदिर के लिए कॉंग्रेस देगी जमील बीजेपी करेगी दिग्विजे की शिकाया बीजेपी उपाध्यक शिवरास सिंग नहीं लड़ना चाहते चुनाओ कहा संगठन का हर आदेश मनुगा और अमिश शहता कॉंग्रेस पर हमला कहा धुपेश बगेल चार माहा में 36 बड़ को दिवालिया घुशित कर देंगे नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल लिज़ अब खबर विस्तार से लोग सभाद चुनाओ में मिशन साउथ पर निकले प्रधान मंतरी नरिन मोधी ने कहा राष्ट्रे सुरक्षा से कोई समझाता नहीं होगा कॉंग्रेस राष्ट्रे सुरक्षा पर राजनीती कर रही है जबकि भारती एरफोर्स ते समय में पाकिस्तान में हमला कर लोट आई थी यह अब आपके उपर निर्भर करता है कि सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक पर सवाल उठाने वालों से आप कैसे निपड़ते हैं पीम ने कहा कॉंग्रेस कहती है कि अब होगा ने आया तो कॉंग्रेस बीते साट साल से क्या कर रहे थी कॉंग्रेस सिर्फ अन्याय पर चलती है के और उनके महा मिलावटी दोस्त कभी देश के लिए काम नहीं कर सकते हैं मोदी ने कहा राष्ट सुरक्षा कोई समझोता नहीं होगा कॉंग्रेस राष्ट सुरक्षा पर राजनीती कर रही है आज दुनिया भारत को महा शक्ति के रुप में अनुभव कर रही है तो बीते पांच वर्ष की आपकी महनत का परणाम है अभ्यक् go was आपको टए करना है कि जब इस मार आप वोट देने जाएंगे आप देश का फैसला करने जा रहे है Yeah, देश कि किस दिशा में जाएगा इसला फैसला करने जा रहे तब आपको तय करना है कि अब देश में इमानदार चौकिदार चलेंगे या ब्रश्टाचारी नामदार पिम ने कहा कॉंग्रेस अब कहती है कि अब होगा न्याए तो कॉंग्रेस बीते साठ साल से क्या कर रही थी कॉंग्रेस सिर्फ अन्याए पर चलती है 1984 सिख दंगों में शामिल आरोपियों को बचाना चाहती है कॉंग्रेस में एक परिवार ही चलाती है देश से धोका देने वाले पकड़े जाएंगे ये आपका चौकिदार देश की सुरक्षा और आपके लाब के लिए काम कर रहा है जलियावला बाग नरसंधार के सौ साल पूरे हो गए है इस मौके पर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने नेशनल मैमोरियल पहुचकर शहीदों को शद्धांज ने अर्पित की कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने जलियावला बाग के सौ साल पूरे होने पर जलियावला बाग नेशनल मैमोरियल पहुचे उनके साथ पंजाव के मुख्यमंत्री कैप्टर अमरिंदर सिंग और राज्यमंत्री नवजोत सिंग सिदू भी थे। राहूल और अंग्रेस नेताओं ने सौ बरस पहले शहीद हुए लोगों को शद्धा सुमन अर्पित किये। सौ बरस पहले अंग्रेस जनरल डायर्म ने जलियावले बाग में निहत्ते लोगों को गोलियों से भुनवा दिया था। निर्दोश और निहत्ते स्वाधीन तसैनानियों की शहादत के सौ बरस पूरा होने पर पंजाव के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंग ने कहा ब्रिटेन की प्रधान मंत्री थेरेसा जलियावला बाग नरसंगार पर लिखेत रूप से माफी मांगे उससे कम कुछ भी स्विकार नहीं होगा। है दिगविजा सिंग ने एक और मास्टर स्ट्रोक खेला है राम नौमी के मौके पर हमीदिया रोड इस्थित राम मंदिर के दर्शन करने पहुचे यहां दिगविजा सिंग ने राम मंदिर के लिए जमीन देने का वादा भी कर दिया दिगविजा यह सब हिंदू वोटों को साधने के ले कर रहे हैं दिग वीजै ने मंदिर में जैशीla ram के नारे भी लगाय दिग्विजै सिंग ने यहां कहा कि polsk के कारेकल में बनवाया गया था सामने कि जमीन कॉंग्रेस भवन बनाने के लिए दी गई थी लेकिन अब यह जमीन राम मंदिर ट्रस्ट को दी जाएगी ताकि इस पर भव्य राम मंदिर बनाया जा सके कि जलते के लिए आप सब को बहुत बढ़ाएं और शुटाओना है आप इसके साफ ने किसी करना है तो आपके ट्रस्ट को अब ट्रांस्टर करना चानते हो जबी आप चुनाव के चलते कॉंग्रेस सौफ्ट हिंदुत्व की ओर है और दिग्विजे के आज के इस बयान को उनका मास्टर स्ट्रोक माना जा सकता है लेकिन दिग्विजे सिंग का यह मास्टर स्ट्रोक अचार सहीता को अंगूठा दिखाने जैसा है इस बयान पर बड़ा विव आप देख रहे हैं दखलियों तो घड़ी देख देख के चूला जलाने लगी सिर्फ इसी उमीद पर कि अच्छे दिन आएंगे बुरे वक्त के लिए एक एक पाई जोड रखी दी मैंने इन्होंने नोट बन भी करके मुझे मेरे ही पैसो के लिए लाइन में खड़ा करवा दिया आज उमीदे और भरोसा दोनों तूट गए अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाजपा सरकार से बच के रहना देश के दिल से दिल्ली दार अब कॉंग्रेस आप देख रहे है दखल न्यूज प्रिक के बाद आपका स्वागत है बीजेपी उपाध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान का मन इस बार चिनाव लड़ने का ही नहीं है लेकिन अगर पार्टी उन्हें लेकर कोई फैसला करेगी तो इससे वह इंकार नहीं करेंगे उन्होंने कहा सभी संशे जल्दी ही दूर हो जाएगे शिवरा सिंग ने कहा मैंने पहले ही सपष्ट कर दिया था चिनाव लड़ने का इच्छुक नहीं हूँ लेकिन पार्टी जो फैसला करेगी वो स्विकार है भोपाल सीट के संशे पर उन्होंने कहा जल्दी ही सब इसपष्ट हो जाएगा भोपाल से उमा भारती के चुनाव लड़ने पर उन्होंने कहा सबका स्वागत है हम सब एक है मैंने पहले ही कहा कि व्यक्तियत रूफ से मैं चुनाव लड़ने का इपशुक नहीं हूँ पार्टी फिर जो फैसला करेगी स्विकार लोग सबह चुनाव में आरोप प्रत्यारोप का दोर जारी है भाजपा के राष्ट्य अध्यक्ष अमिश्याहा ने एक बार फिर कॉंगरेस पर निशाना साधा अमिश्याहा ने कहा भुपेश्ट बगेर चार महा में चप्तियस गड़ को दिवाली अधुशित करने वाले हैं कॉंग्रेस कर्ज लिये जा रही है और विकास कारे भी नहीं कर रही राष्टन गाओं की लोगसभाचेत्र डूंगर गाओं में पहुँचे भाजपा की राष्ट्य अध्यक्ष अमिश्याहा ने कहा कि एक तरफ नरिन्मोदी है और एक तरफ ठगो की बिरादरी भारती जंता पार्टी ने 15 साल 36 गड़ में कई विकास कारे किये हैं लेकिन कॉंग्रेस की नियत और नीती में अंतर हैं कॉंग्रेस कर्ज ले रही है और सभी विकास कारेों पर रोक लगा दी है शाहा ने कहा कि भुपेश बगेल चार महा में 36 गड़ को दिवालिया खोशित करने वाले हैं भाजबा के विधायक भीमा मंडावी की मौत को राजनिती शर्यंत्र बताया और भीमा मंडावी की मौत को CBI से जाच कराने की बाद भी कही खुराणों का ठेका पंचायेतों से आपने चिन लिया कानून और ब्यास्ता को तार-तार कर दिया और ट्रांस्पर इंडस्ट्री जो रमान सिंग जी ने बंद कर दी थी तब अगलों में भ्रस्टा चार बंकिया था अग दिन दहाडे ट्रांसपर इंडस्ट्री राइपूर के अंदर धम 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 चल रही है शाहा ने शराब बंदी को लेकर कॉंग्रेस को आड़े हातो लिया कहा कि शराब बंद नहीं की गई शराब पर टेक्स लगा रहे हैं और कॉंग्रेसी चखना दुकान चला रहे है शाहा ने कारिकरताओं को बूत इस्तर पर काम कर पूरे 36 गड़ में 11 सीटों पर जीद दिला कर केंदर में मोधी सरकार बनाने की बात कही है बीजेपी ने कॉंग्रेस की कमलनाथ सरकार के खिलाफ प्रदेशन किया और कॉंग्रेस सरकार को हर मोचे पर विफल बताया बीजेपी नेताओं ने कहा मधी प्रदेश में जूट बोनने वालों का राज्य है और हर तरफ आरा जबता का माहौल है बीजेपी कमलनाथ सरकार के खिलाफ सरकों पर उतराई है भोपाल के बोर्ड आफिस चोहराई पर बीजेपी ने कॉंग्रेस सरकार के खिलाफ प्रदेशन किया और कहा कि प्रदेश में जूट और तबादलों की सरकार चल रही है बीजेपी नेताओं ने आएकर छापों के जर्ये कॉंग्रेस को घिरने की कोशिश की इस प्रदेशन में बीजेपी के तमाम बड़े नेता शामिल हुए सांसाद आलोग संगर ने कहा है कि बीजेपी के सभी कामों का श्रे कॉंग्रेस लेने में लगी हुई है ये सरकार जूट का पुलिंदा है बीजेपी ने कहा मधिप्रदेश में सरकार भ्रष्टा चार के नए किर्तिमान रच रही है कानुन विवस्था की हालत खराव है बीजेपी ने इस सरकार के खिलाफ संगर्ष शुरू कर दिया है प्रदेश एक बार फिर दिगविजे सिंग वाले काल की तरफ बढ़ रहा है बुष्टा चार के मुझे पुजागरों का अब तक बढ़ पर गया जनता इस वात को देख रही है कि इतने दिनों में कमलना सरकार इस प्रकार से बुष्टा चार में लिप दूई है वस्ट ब्रेक का है बेके बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे हैं अगर अगर आप देख रहे हैं का खल्नियों पान साल पहले आये थे हैं हमारी खेतों तक ही लोग भोले खेत से दूगनी कमाई हो दी पंद्रा पंद्रा लाग रुपय आएंगे खाते में अब किसान आदमी हैं कर लिया इन पर भरोसा देदिया अपना वोट और अब जब अपना हक मांगने सडकों पर आया हो तब आत्म सम्मान चीन लिया इन्होंने मेरा हमें नहीं मालूम था कि ये लोग हमारे लिए नहीं जड़ा बच्के रहना देश के दिल से दिल्लीता अब कॉंग्रेस आप देख रहे हैं तखल नियूज प्रेक के बाद आपका स्वागत है एक तेज रफतार ट्रक स्पीड ब्रेकर से उचल कर डिवाइडर से जा टकराया और देखते ही देखते ट्रक में आग लग गए ट्रक के ड्राइवर और क्लीनर ने जैसे तैसे अपनी जान बचाई ये हाथसा उजयन में इंदोर रोट पर हुआ जैन में महामरतिंजे दौर के पास बड़ा हाथसा हुआ राजिस्थान के इंदोर जा रहा तेज रफतार ट्रक रोट पर बने स्पीड ब्रेकर से उचल कर रोट डिवाइडर से टकरा गया ट्रक के टकराते ही उसका डीजल टैंक फूड गया और ट्रक में आग लग गई आग के करण ट्रक के टायर ब्लास्ट होना शुरू हुए और आग भड़क गई ड्राइवर और क्लीनर ने जैसे तैसे ट्रक से निकल कर अपनी जान बचाई ट्रक के ड्राइवर की नींद आ गई थी और वो स्पीड ब्रेकर को देख नहीं पाया जिस कारण यह हादसा हुआ ट्रक में आग लगने से ट्रैफिक सिग्नल हाई मास्क और पुलिस के कैमरे भी जल गए हैं बेश में लोगसभा चुनाओ का दौर है ऐसे में बुंदेल खंड इलाके में नमो अगें टीश ट्रैप की एक मांग बढ़ गई है таким कपडों की दुकानों पर यूवा मोधी अगें टीशिट और क्याप की मांग कर रहे हैं यूवाउं की माने तो मोदी द्वारा की कारेओं को देखकर मोधी काश बढ़स बढ़ने से और स्टॉ UP मघा का टीशोट बेच रहे हैं और यू में चुनावी सरगवर्मी का दोर है और यह वाओं में भारत बरस में जिस तरीके से मोदी जी ने काम किया है तो लोगों में बहुत उस्सा है मोदी जी को लेकर इस विज़े से मैं देख रहा हूं कि टीशेट्स की भी बहुत अच्छी दिमांड आ रही है कि मैं टीशेट्स म लोगसभा से कॉंग्रेस के उमीदवार बने सीहोड जिले की चावर विधानसभा छेत्र के पूर्व विधायक शैलेंद्र पटेल अपनी उमीदवारी से उत्साहित हैं वह इसे पार्टी का आदेश और कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष राहूल गांधी का आशिरवाद मानते हैं वह कहते हैं मुझ जैसे युवा को इतनी बड़ी जिमेदारी कॉंग्रेस पार्टी ने सौपी इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है मैं पूरी ताकत से चुनाव लड़ूगा और विधीशा लोगसाभा में पिछले 30 सालों से लगे ग्रहन को समाप्त कर विकास की मांग प्रवाहित करूँगा जिशित रूप से चुनोती बड़ी है विष्टे 30 सालों से लेने के भारती जन्ता पार्टी के नमाइन देश शित को जीटे चले आएं चाहे जैसा आपने कहा टन जी की बात हो हम सबके बड़े नेता रहें सबादर्श के रूप में उनको देखते हैं चाहे इस प्रदेश के मुख्यमंदी तो पांच बार मुख्यमंदी बिला है विष्टे लोगसभाची है और गहने के शुष्मा सोराज जो की विष्टे कहिने के पीछे हैं चुनोती तो बड़ी होती है चुनाओ कोई भी हो वो चुनोती पूबत होता है और जितनी बड़ी चुनोती होती है उतनी हमत होती है और जब कारकरताओं का साथ होता है और आम जित्ता का साथ हो तो चुनोती भी कहिने की चुपी है लोग सभा चुनाओं के मद्दे नजर पुलिस ने सिहोर में वाहन चेकिंग के दौरान बुलैरो से 29 लाख रुपे नगत बरामत किया हैं रिकॉर्ड मैच ना होने पर पुलिस ने रुपे जब कर लिये हैं सिहोर जिले के आश्टा तहसील की सिदिग गंज थाना पुलिस को वाहन चेकिंग के दौरान भारी मातरा में कैश मिला वाहन चेकिंग के दौरान एक बलैरो जीब से 29 लाख की नगदी मिली कैश मिलने की खबर लगते ही वरिश्ट पुलिस अधिकारी मौके पर पहुचे दरसल लोगसभा चुनाओ के अंतरगात सिदिग गंज के नीलबर मार्क पर वाहन चेकिंग की जा रही थी पुलिस ने बताया कि यह राश 29,40,000 है कैश की अधिक्ता को देखकर ततकाल भोपाल से आईकर अधिकारियों को बुलाए गया आईकर की टीम अब कैश को लेकर बिविन बिंदूओं पर जाच कर रही है बुलैरो में मौझूद लोगों का कहना था कि रकम जमीन बेचनेक से मिली है उन्होंने जमीन के सौदे से जुड़े कागजाद भी पुलिस को दिखाए लेकिन पुलिस पूश्टाच के दौरान जवाब से संतुष्ट नहीं हुई अब जाच के बाद ही खुलासा हो पाएगा कि कैश के परिवाहन का वास्तविक और चित्ते क्या था फिलहाल पुलिस और आईकर की टीम कई पहलों पर पूश्टाच कर रही है आप देख रहे हैं दखल्नियों बहुत हुई महंगाई की मार यही बोल बोल कर मेरा वोट ले गए पिशली बार ना महंगाई कम हुई ना मेरी तकलीफे जब सिलेंडर हजार रुपे का हुआ तो घड़ी देख देख के चुला जलाने लगी सिर्फ इसी उमीद पर कि अच्छे दिन आएंगे बुरे वक्त के लिए एक एक पाई जोड रखी थी मैंने इन्होंने नोट बंदी करके मुझे मेरी ही पैसों के लिए लाइन में खड़ा करवा दिया आज उमीदे और भरोसा दोनों तूट गए अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाज़पा सरकार से बच के रहना आप देख रहे हैं दखल नियूद ब्रेक के बाद आपका स्वागत है तलाप सौंदरी करण के विकास के नाम पर एक नीजी कंपनी ने ग्रामीनों के साथ धुका गड़ी करने का मामला सामने आया है तलाप के गहरी करन करने से दुरगटना होने की संभावना को देखते हुए ग्रामीनों ने इसका विरोथ किया है ग्रामीनों ने कमपनी के खिलाब प्रशाशन को इसकी शिकात भी की है और कहा है प्रशाशन ने अगर कोई कारवा ही नहीं की तो लोगसभा चुना का वही शिकार कर दिया जाएगा करीवा जिले के मनगवा विधान सभा के मड़ी कला गाउं में रोड निर्मान करने वाली कमपनी बंसल ग्रूप से परिशान होकर ग्रामीनों ने सरकार से न्याय की गोहार लगाई है इस्थानियन लोगों का कहना है करीवा इलहबाद रोड निर्मान करने वाली बंसल गुरूप कमपनी ने रोड में मुरम एवम गिट्टी डालने के लिए गाउं से मदद मागी थी जिसके बाद गाउं में एक मात्र तलाब को सौंदर करन एवम गाउं के विकास की बात कही गई थी गाउं के लोगों का कहना है कि कमपनी ने मिट्टी के नाम पर पुराने तलाब को करीब 84 मीटर खोद दिया गाउं के लोगों ने इसकी शिकायच शाषन और प्रशाषन से की लेकिन किसी प्रकार की कोई भी कारवाही नहीं की जा रही है वहीं जिमेदार प्रशाषनिक अधिकारी चुपी साधे बैठे हैं गरामीनों का कहना है कि तलाब की सुव्यवस्था रूप से ना बनने के करण आए दिन जान माल का खत्रा बना रहता है आए दिन जानवर मवेशी तलाब में गिरने लगे हैं गरामीनों ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी यह मांग पूरी नहीं होती है तो वह इस मामने को लेकर उगर आंदोलन करेंगे साथ ही रीवा इलाबाद मार्ग को वादित कर धरना प्रदशन करेंगे कारवाही ना होने पर गरामीनों ने लोग सभाचुनाव का वहिशकार करने की बाद भी कही है जो दिया है कि सबसे वड़ी पहली पहली का जो लिक कंपणी ने जो वादे किया था उनने कुछ नहीं किया यहां पे आके तालाब को इतना गहरा कर दिया लेकिन उसमें उसने आज तक कुछ नहीं किया यहां तक कर रोड का पूरा काम लगब कप्ली होगी वाहन चालक पुलिस के सक्त रवये से ना सुधरे तो पुलिस ने ट्रेनी एर हॉस्टेस को मैदान में उता लिया और इन ट्रेनी एर हॉस्टेस ने भी बड़े प्यास से लोगों से निवेदन किया कि कृप्या आपने कुछी की फेटी अर्था सीथ बेल्ड बान लिजे दो पहिया वाहन चालक अपने हेलमेट पहन लीजे अब ट्रेनी एर हॉस्टेस में ट्रेफिक विवस्था समाली तो लोगों को ये अंदाज अच्छा लगा मगर देखना ये होगा कि लोगों पर इसका असर कितना बड़ता है इंदोर में रीगल चौराहे पर वहान चालकों को ऐसा लगा जैसे वो फ्लाइट पर सफर कर रहे हों अचानक सौ में अंदाज में ट्रेफिक कमान की अवाज उनके कानों में पड़ी जैसे ही लोगों को समझ में आया कि ये काम निजी कमपनी की ट्रेणी एर होस्टेस कर रही है तो लोगों की भीड जमा हो गई एक अलग अंदाज में यातायात के नियमों का पालन करने का संदेश दिया जा रहा था जैसे ही रेड लाइट होती है वैसे ही खुबसूरा ट्रेणी एर होस्टेस जैबरा क्रोसिंग पर आ जाती है और अपने अलग ही अंदाज में ट्रेफिक के नियम समझाती है उन्होंने सभी से ट्रेफिक के नियमों का पालन करने का अनुरोध किया डेस्पी उमाकान चोधरी ने बताया कि सुभा कंट्रोल रूम में सत्तर से अधिक छात्राओं को ट्रैफिक नियमों की जानकारी दी गई थी यह प्रिसिक्षन आगे भी जारी रहेगा कृपिया ध्यान दे अपने और अपनों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए चार पहिये वानों वाले कृपिया अपनी खूर्सी की पेटी अथाथ सीट बेल्ट बान ले दो पहिये वानों वाले कृपिया अपना हेलमेट पहन के लॉक कर ले सरकारी जमीन पर अवैद खनन करके लाखों रूपए की रॉयलिटी चोरी करने के मामले में सारंगड SDM वा खनिज विभाग की टीम ने छाप अमार कारवाही करते हुए करीब 25 लाख मूल लेकी अवैद गित्टी के साथ 12 डंपर तक एक GCP और एक पॉकलिन मशीन को जब सिया लंबे समय से अवैद खनन करके रॉयलिटी चोरी की जा रही थी इसकी जानकारी लगते ही सारंगड SDM वा खनिज विभाग की टीम ने खनिज अधिनियम की धाराओं के तहत कारवाही करते हुए अवैद खनन करने वाले व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज करके जाच सालक SS नाग ने टीम बना कर टिमरलगा से उस इलाके में चापमार कारवाही की जहां अवैद खनन के जर्ये गिट्टी की चोरी की जा रही थी इस संबन में SDM हितेश बगेल और सायक खनिज आयोगत ने बताया कि मौके पर 12 डंफर गिट्टी से लदे जब्त किये गए हैं एक्स्टोसिव के भी ट्रोटनेटर वाग रपाए गया हैं यह अशा तो कुछ ऐसा विवाद तो नहीं था लेकिन नोगजोग तो हो जाती है थोड़ी सी से इतनी बड़ी कारवाही करने में और अभी हमने जो है एक तो उत्कनन का प्रफरन दर्ज कर लिया है और हम लियमन अधिकारियों ने बताया कि शिकायत मिलने के बाद यह कारवाही की गई है और मौके पर अवैद गिट्टी खनन होना पाया गया है और इसके परिवाहन में शामिल वाहनों को भी जब्त करके राजसात की कारवाही की जा रही है इन अधिकारियों का कहना है कि बिना अनुमती के खनन कारे के चलते शाषन को रोयलिटी का बड़ा नुकसान हुआ है भारत पाकिस्तान के बॉर्डर पर तनोट मातला के मंदिर में जवान देवी अराधना में व्यास रहते हैं इस मंदिर पर पाकिस्तान में 1965 में युद्ध में 25 बम गिरायक है लेकिन एक भी बम नहीं फटा और मंदिर पूरी तरहा सुरक्षित रहा तब से जवानों की इस मंदिर में अपार शड़ा है इस इलाके में तनात होने वाला हर जवान यहां आकर मा की अराधना जरूर करता है यह मंदिर कोई आम मंदिर नहीं हैं यहां हमारे जामास सेनेक शक्ती की अराधना करते हैं तनोट माम का मंदिर जैसलमेर जिले से लगभग 130 किलोमीटर की दूरी परिस्थित है तनोट राय को हिंगलाज मा का ही एक रूप कहा जाता है हिंगलाज माता का मंदिर वर्तमान में बलुचिस्तान जो पाकिस्तान में है वहाँ स्थापित है भाटी राजपूत नरेश माता को पूश्टे आ रही हैं भारत और पाकिस्तान के मध्य जो सितंबर 1965 की लडाई हुई थी उसमें पाकिस्तान के स्थैनिकों ने मंदिर पर कई बम गिराए थे लेकिन मा की कृपा से एक भी बम नहीं फट सका था तब ही से सीमा सुरक्षा बल के जवान इस मंदिर के प मांकर थे लो पिराप्र से गठिक हर पर मिनost और मीन हम पिलाद थे थे लेकिन में डेलक तर खालव में पर कई सीमान इस तर इना नाओ लाट आखवा लाट का लाट अवर लाट जाता हूं इस बुलिटिन में फिरहाल इतना ही आप देखते रही है दखल न्यूस दखल आपके हक में जरजर भुपाली सुनाएंगे आपको भैरन समाचार कहीं जाएगा मत नमस्कार भैरन समाचार मैं आपको वेलकम करिया हूं मैं हूँ जरजर भुपाली आज दिवा खराव है मेरा चाहिवा कुछ भाड़ा में लखतली वह गाड़ी उड़ादी विदायक मर गई और उप्च कि अधियर के पिर काड़ ले गए राधा पानी जंगल जमाँ तो मैं बचार नहीं बचाएगा तो तुम भी नी बचाएगा जंगल नहीं बचारा हूं उसकी लोगा जाएगी तोड़ा गोश में रहो पर चापे में देखो जान मर रहो खाल है निकल निकल लिए यह इरन की पर नीचे पेड़ था पड़ा अडग गई सब की जाने मच नहीं बताओं ने शंका लब लिया है कि सब एक एक पेड़ लगाए लगाया कर भाई यहां इसलिए खायता हूं मैं इनको परिमिशन कियों देती है मोर्ती की हाट तोड़ दिया रस्ता बान दिया उससे पर खड किते कारीगारों ने कितनी मेनद से चीज़ें बनाई है इनका क्या खराब करके चले जाएंगी यह तो चल लिया है और भाईया यह पेले चलड़ का मद्दान खतम हो गिया और मैं बतानों बहुत अच्छा हुआ हुआ चाहां चाहां बंद हुई बीचारे जो इस्टूडे को मैंने सुआ है एक अमनलाद ने वर दी है और मेरा भी भाईया मियां भी पर्चा वरनने जा रहे हुँ डॉक्तर के यह तो पर्चिये में डॉक्तर से वरवाऊंगों कुछ घुलिया बगारे लेखवांगों बतारे हुआ है असम बोपाल की खारे हुआ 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 आप देख रहे हैं दखल नियूज